कंप्रेसर और जो फ़ैन मोटर है उसका दोनों का ampere आप देख सकते हो यहाँ पे शो कर रहा है 1.7, यानी इस तरह से आप। दोस्तों आज के वीडियो में जानने वाले हैं clamp meter से ampere kaise check kare. तो आज हमने लगाया है कंप्रेसर और आज हम आपको दिखाएंगे कि किस तरह से clamp meter से ampere चेक करते हैं। तो बन रहे वीडियो में लास्ट तक देखते रहिए और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे हमारे पास clamp meter है, अभी ऑफ पोजीशन में है, तो अभी हम इसको सेट कर लेते हैं ampere मीटर पे। तो फ्रेंड यहाँ पे 4A लिखा हुआ है, यानी अगर 4 ampere से नीचे है कोई चीज़ तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, लेकिन ये जो हमारा मशीन है ये 4 ampere से ज़्यादा है, तो अभी हम यहाँ पे 40 प्लस, अ, 400 ampere पे सेट कर लिया है। और अभी हम यहाँ पे मशीन के जो रनिंग वायर है उसके अंदर लगाएंगे और आपको दिखाएंगे। तो देख सकते हो ampere चेक करने के लिए फ्रेंड यहाँ पे इसके बीच में वायर लगाना होता है, क्योंकि जो हमारा ये clamp meter होता है इसके अंदर एक वाइंडिंग बनी होती है, जो वायर रहता है इसके अंदर जो हमारा करंट इसमें शो करता है। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें लगाएंगे ये वायर में, देख सकते हो। कभी भी आपको सिंगल वायर लगाना है, डबल वायर नहीं लगाना है। फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा clamp meter में पॉइंट शो कर रहा है 1.7.4143, यानी जो हमारा करंट है वो अप डाउन हो रहा है, लेकिन 17.48 एक्चुअल में करंट ले रहा है, यानी जो हमारा मशीन है गुड कंडीशन में है और बहुत ही बेहतरीन चल रहा है। तो आपको नीचे भी दिखा देते हैं, जो कंप्रेसर का रनिंग वायर है वहाँ पे भी चेक करके दिखा देते हैं आपको। तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे हमारा 14.37 ले रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा कैपेसिटर है में फ़ैन का भी रनिंग पॉइंट लगा है, कंप्रेसर का भी रनिंग पॉइंट लगा है, इसके लिए दोनों का एक ही साथ में दिखा रहा है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ कंप्रेसर लगा हुआ है, इसके वजह वजह से सिर्फ कंप्रेसर का शो कर रहा है। तो देखिए फ्रेंड फिर से आपको दिखा देते हैं, ये हमारा कंप्रेसर का है रनिंग पॉइंट, कितना ampere ले रहा है रनिंग में, और यहाँ पे फ़ैन का और जो हमारा कंप्रेसर है वो दोनों का देख सकते हो। तो यहाँ पे हमारा कंप्रेसर और जो फ़ैन मोटर है उसका दोनों का ampere आप देख सकते हो यहाँ पे शो कर रहा है 1.7, यानी इस तरह से आप clamp meter से किसी भी मशीन का ampere और चेक कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक, चैनल पे नए आए हैं सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।